आज हम लोग असलम बटर चिकन आपको तो पता ही होगा, अगर दिल्ली में है तो आपने तो खाया ही होगा। अगर दिल्ली के बाहर हैं तो अगर दिल्ली आना हो तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, टेस्ट बहुत अच्छा ही होता है। तो हमने इसको बनाने की कोशिश की है। इसकी रेसिपी तो हमें पता नहीं है, लेकिन हम हम लोगों ने अपने हिसाब से इसको बनाया। बहुत ही अच्छा टेस्ट था। फिर हमने होटल में भी जाके टेस्ट किया, वो भी अच्छा था। तो चलिए बनाते हैं। ये देखिए, ये मेनू है असलम बटर चिकन का। ये तीन सौ बीस रुपये का हाफ़ प्लेट था। तो हमने इसे घर में भी बनाने की कोशिश की है। सबसे पहले हम लोग हरी मिर्च लेंगे। इस तरह हमने काट लिया। लहसुन के जवे, ये अदरक का छोटा सा टुकड़ा हमने लिया है। उसको मिक्सी जार में डालकर इसे हम लोग पीसेंगे। ये बहुत ही कम मसाला है, गरम मसाला, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, बस इतना ही सा हमारा मसाला है। तेल डालकर, नींबू डालकर इसको हम लोग पीस लेंगे। ये देखिए, एक पैकेट हमने छोटी सी है, दही डालकर हमने इसको पीस कर तैयार कर लिया। अब हमने चिकन विंग्स लिया है, वहाँ तो नॉर्मल चिकन होता है, हमने चिकन विंग्स लिया है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो हमने कुछ अलग करने की कोशिश की है। अगर आपने असलम बटर चिकन नहीं खाया है, दिल्ली से दूर हैं, तो आप इस तरह देखिए, बहुत ही आसान है, घर में बना के हम लोग खा सकते हैं। देखिए, इसको हमने मैरिनेट करके रख दिया। पाँच से दस मिनट, बहुत ज़्यादा हमें मैरिनेट नहीं करना है। ये थोड़ा सा हमने मक्खन लिया, इसको हमने मेल्ट करने का वेट किया। बिल्कुल लो फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर हम लोग नहीं करेंगे, नहीं तो ये मक्खन हमारा जल जाएगा। ये गरम हो चुका है। अब हम लोग इसमें जो चिकन विंग्स जो मैरिनेट किया था, हमने सीख में डालकर इसको देखिए इस तरीके से, ये देखिए सीख में इन्होंने डाला है और इसको कोयले पर सेक रहे हैं। ये मक्खन डालकर गरम कर रहे हैं, सीख से निकाला और ये गरम, ये चाट मसाला मुझे लग रहा है ये डाल रहे हैं, क्रीम है और इसमें मक्खन डालेंगे। देखिए सेम हम लोग ऐसी ही करेंगे। तो उन्होंने सीख में डाल के सेका है, तो हम लोग घर में अब इस तरह कोयले को तो नहीं कर सकते, तो हमने सीख में डालकर फ्राई पैन में इसको हमने तैयार कर दिया। ये लड़की लकड़ी का ये सीख है, छोटा सा बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाता है, हम लोग ला सकते हैं इसे। ये देखिए दो से तीन पीस हम लोग इस तरह इसमें पिरो लेंगे।
और फ्राई पैन में ये हमने रख दिया। सबको एक एक करके इसी तरह हम लोग तैयार कर लेंगे। सीख में टेस्ट हमारा बिल्कुल अलग था। सीख में डालने से बहुत ही अच्छा हमारा गल भी गया था। जब हम लोगों ने वहाँ होटल में खाए थे तो इसका जो टेस्ट था थोड़ा सा अलग था उनका। अंदर से हमें थोड़ा सा लाल लाल सा दिख रहा था हड्डी के पास तो वो मुझे थोड़ा अजीब सा लगा। तो हमने सोचा कि इसको फ्राई पैन में कुक कर लेते हैं लो फ्लेम पर तो हमारा अंदर का भी खूब अच्छा से ये गल जाएगा। तो ये हमने लकड़ी की ये तीली ली है, बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा, आप लोग ला सकते हैं। और चिकन विंग्स जो इसको हमने इस तरीके से इसको समेट लिया है, नहीं तो ये फैला फैला सही नहीं दिखता। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसमें बहुत ही इत्मीनान से इसको पिरो लेंगे। हमारे घर में गेस्ट आए हुए थे, उनको भी बहुत ही पसंद आया। तो बड़ा सा फ्राई पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा हमने मक्खन डाला, मेल्ट किया और ये सारी चीज़ इसमें डालकर पका लेंगे। तो घर में आसानी से आप ये बना सकते हैं। रेसिपी तो किसी को मालूम नहीं है, सब अपने हिसाब से ही बना रहे हैं। ये देखिए, तो हम लोगों ने भी सोचा कि हम लोग भी इसको इसी तरीके से बनाते हैं। तो टेस्ट तो बहुत अच्छा था, जब आप लोग बनाएंगे जब ही पता चल पाएगा। अगर दिल्ली के अंदर है तो आप वहाँ भी जाके खा सकते हैं, घर में बना के भी। यह हमने जो रेसिपी बनाई है उस तरीके से बनाकर खाकर आप देखिए, टेस्ट बिल्कुल अलग आएगा। तो देखिए, सारा सीख हमारा तैयार हो गया है, तीन से छः पीस हमारा हुआ है देखिए सीख का। अब ये जो मसाला है, मसाला कम ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा मसाले की इसमें ज़रूरत नहीं है। तो जो मसाला हमारा बचा था उसको हमने इसी में डाल दिया और हाई फ्लेम पर हमने इसको इस तरीके का कर लिया। पानी छूटा था इसमें से, तो फिर हमने पानी को हाई फ्लेम पर बिल्कुल हम लोग सुखा लेंगे। ये सूख चुका है, अब हम लोग इसको पलट लेंगे। ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल ऐसा ही कलर चाहिए। हमने इसमें कलर बिल्कुल नहीं डाला है। अगर आप चाहें तो छोट थोड़ा सा आप डाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसको पलट लेंगे। सारा हमारा एक एक करके पलटना है। ये हमारा पलट चुका, ये देखिए। दूसरी तरफ़ हमारा ऐसा ही कलर, नहीं तो बहुत ज़्यादा करेंगे तो हमारा जल जाएगा, फिर हमारा जला हुआ टेस्ट आएगा। तो बहुत ज़्यादा हम लोगों को नहीं करना है। थोड़ा थोड़ा सा नीचे से भी घुमाते रहना है कि मसाला हमारा न चिपके। फिर इसको ढक कर हमने 10 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाया है। अब उसको हमने डाल दिया। अब हम लोग इधर इसका मसाला तैयार करेंगे, हरी मिर्च और हरा धनिया। और ये एक पैकेट, छोटी सी पैकेट है दही की, ये डालकर हम लोग इसका तैयार करते हैं चटनी की तरह। ये देखिए, इस तरह से हमने पीस लिया इसको। ये हमारा तैयार है। अब हम लोग लास्ट में इसको डालेंगे। एक पैकेट और दही हमने अलग से ग्राइंड करके रख लिया क्या हमें थोड़ा सा और भी पतला करना है। ये देखिए, ये हमारा ये तैयार है। अब हम लोग इसका क्रीम तैयार करेंगे। घर में ही हम लोग क्रीम तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये मलाई घर में हमने जमा कर रखा है बर्फ़ में। इसको जमा करके नीचे नहीं रखते हैं, फ्रीज़ के अंदर नहीं रखेंगे हम। बर्फ़ जहाँ जमता है वहाँ कटोरे को रखेंगे, स्टील का कटोरा लेंगे। अब फिर जब मन चाहे क्रीम का तो इस तरीके से ये देखिए, थोड़ा सा हमने दूध डाला और ये फ्रीज़र का ये हमने क्रीम डाला। दो से तीन चम्मच भर के डालेंगे, हमारा क्रीम तैयार हो जाएगा। हमें बाज़ार से लाने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें देखिए बहुत ही ताज़ा क्रीम हमारा तैयार होगा। तो हम लोग इसको किसी चीज़ में जिसमें ज़रूरत हो क्रीम की हम लोग डाल सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल फ्रेश क्रीम तैयार है। अब इससे ज़्यादा तो फ्रेश नहीं हो सकता जो घर में निकाला गया हो। ये हमारा 10 से 15 मिनट हुआ है। ये देखिए, फिर से हमारा ये पानी आया है इसमें है। अब इस पानी को हम लोग सुखा लेंगे। ये जो पानी निकला हुआ है देख रहे हैं, इसको बस हाई फ्लेम पर सुखा लें। ये देखिए, इस तरह से हमारा सूखा होना चाहिए। ये देखिए, हाई फ्लेम पर हमें पाँच से सात मिनट लगा है इसको सूखने में। बस ये हमारा काफ़ी है, बहुत ज़्यादा नहीं सुखाएँगे, नहीं तो मसाला हमारा जो नीचे का है वो जल जाएगा। अब हम लोग जाल पे रख के सीख के साथ इसको थोड़ा सा चूल्हे पे कर लेंगे। उन्होंने जो किया है सीख में डालकर कोयले पे, तो हम लोग पहले इसमें चूल्हे पे डाल के इसको इस तरह हाई फ्लेम पे कर लेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा हम लोग स्मोक डाल देंगे, तो बिल्कुल वही फ्लेवर आएगा जो हमारा होटल में था। ये देखिए, इस तरीके से हम लोग इसको पलट लेंगे जाल पे डाल के। हाई फ्लेम पर हम लोग इस तरीके का कर लेंगे।
एक एक करके हम लोग इसको तैयार कर लेंगे। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर देंगे। अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो अपनी फैमिली में शेयर ज़रूर करेंगे। अब हम लोग इसको दो पीस हमारा तैयार है, छः पीस है हमारा, दो से तीन बार में हमारा हो जाएगा। ये देखिए हमारा ये भी तैयार हो गया। सबको एक एक करके हम लोग तैयार कर लेंगे। ये देखिए नीचे जो मसाला है हमारा उसको हमें फेंकना नहीं है, वो भी हमारे काम का है। ये देखिए ये तैयार हो गया। तीसरा बार ये लकड़ी का है, इसमें थोड़ा सा आग लग गया, इसको हम लोग बुझा देंगे। ये हमारा तैयार हो गया। अब ये जो हमारा मसाला है ये भी हमारा अच्छा है मसाला। इसमें थोड़ा सा ये जो हमने हरा धनिया दही में डाल, हरी मिर्च डालकर हमने किया है, थोड़ा सा नमक भी डाल लीजिएगा पीसने में, टेस्ट अच्छा होगा। थोड़ी सी दही अलग से डाल रहे हैं, जो दही हमने पीस कर रखा था। अब इसी मसाले में ये देखिए हमें कलर इसका चेंज करना है, टेस्ट को और अच्छा करना है। ये थोड़ा सूखा सा था, थोड़ा ये गीला हो गया। तो अब हम लोग इसको डिश को तैयार करते हैं। ये मिक्स कर लिया हमने। अब जो है ये जो हमने सबको सेका था, सब एक एक करके इसमें डाल लेते हैं और इसमें स्मोक कर लेते हैं। हमने कोयले को गरम कर रखा था, अब इसमें डालेंगे। ये देखिए ये मसाला नीचे सिल्वर फॉल का इस तरह कटोरा की तरह हम लोग बना लेंगे और इसको डालेंगे बीच में। ये देखिए कोयला हमारे पास बड़ा नहीं था, छोटा था, तो उसको हमने चाय के छन्ने में गरम कर लिया। अभी दिखाते हैं। छोटा छोटा कोयला था हमारे पास, वक्त बड़ा नहीं था, तो छोटे कोयले को भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए ये छोटा छोटा सा कोयला था, हमने चाय के छन्ने में गरम कर लिया। बहुत आसानी से हमारा गरम हो गया, काम होना था बस। ये देखिए तेल या मक्खन डालें, मक्खन अगर डालें तो मेल्ट किया हुआ डालें। फिर हमने इसको ढक दिया जब तक हमारा ये धुआं ख़त्म हो रहा। फिर हम लोग इसको तैयार करेंगे। ये देखिए हमारा ये तैयार है। तो सबसे पहले हम लोग जो ये मसाला था उसको बीच में इस तरीके से पहले डाल देंगे। ये देखिए ये डल गया। अब सीख में से सबको निकाल लेंगे, एक एक करके सीख को हटा देंगे।
ये देखिए एक एक करके पीस को इसमें निकाल लेंगे। स्मोक भी हो गया और हमारा तंदूर की का टेस्ट भी आ गया। ये देखिए एक एक करके हम लोग सीख को हटा के इस सबको डाल देंगे। हमारा बहुत आसानी से ये तैयार हो गया था। सीख से सब एक एक करके सबको बड़ी प्लेट में सजाकर मेहमान के सामने देंगे, बहुत अच्छा लगता है। फैला हुआ बड़ी प्लेट में। आप लोगों को जैसे पसंद हो वैसे कर लेंगे। कोई भी रोटी में खा सकते हैं, लेकिन ये जो है ना, हमारा तंदूर की रोटी में ही अच्छा लगता है। घर की रोटी में उतना अच्छा नहीं लगेगा। अगर घर की रोटी बना रहे हैं तो पराठा बनाएँ, उसमें ज़्यादा अच्छा लगेगा। नहीं तो तंदूर की रोटी काफ़ी है। ये देखिए हमारा तैयार है। अब जो हमने ये हरी मिर्च डालकर, दही डालकर पीसा था, दही में अलग से डालकर ये देखिए हम लोग पहले मिक्स कर लेंगे, अब ऊपर से इसे डालेंगे। हर तरफ़ फैला कर डालेंगे, एक एक जगह नहीं रखना है मुझे, थोड़ा सा दिखना चाहिए। और ये जो हमारा क्रीम था वो हम लोग आधा क्रीम डाले हैं। अब इसमें चाट मसाला, ये देखिए, ये ज़रूर डालें, चाट मसाला ज़रूर डालें। उन लोगों को देखा है मैंने डालते हुए, ये चाट मसाला अच्छी कंपनी का डालें। हमने ये एवरेस्ट का डाला है, अच्छी कंपनी का होना चाहिए। ये देखिए, ये मक्खन भर के जितना मक्खन आप डालना चाहें, मेल्ट कर रहे हैं हम लोग, मेल्ट करके डालें, बहुत ज़्यादा मेल्ट ना करें, बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको। ये देखिए इस तरीके का हमारा हो जाना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट ये तैयार है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.